नमस्कार दोस्तों, my kisan dost चैनल पर आप सभी का स्वागत है। मैं हूं आपका kisan dost यश जाट। और दोस्तों आज का जो वीडियो है वो है ट्रैक्टर चलित एक ऐसे यंत्र के बारे में जिसे लगभग लगभग कई सारे किसान भाई जानते हैं और जिससे हम क्यारी बनाने का कार्य करते हैं। दोस्तों ऐसी कई सारी फसलें होती है जिन्हें हमें क्यारी में बोना होती है, जैसे लहसुन, प्याज, मेथी, धनिया, बरसीम। इन्हें क्यारी में लगाने के बाद हम सिंचाई वगैरह करते हैं, बोते हैं। तो साथियों इन यंत्रों में लगातार कई प्रकार के अपडेट्स आ रहे हैं। तो वीडियो के माध्यम से दोस्तों मैं आपको दो यंत्रों के बारे में बताऊंगा। साथ ही आपके जो भी अनुभव हो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइए, आपकी राय भी हमें कमेंट करके ज़रूर बताइए। तो दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले जो भी किसान भाई पहली बार हमारे चैनल पर आए हैं वो चैनल को रेड कलर का जो बटन होता है उसे दबाकर सब्सक्राइब कर ले। साथ ही घंटी का निशान आता है उसे भी दबा देता है कि जब भी हम यहाँ खेतीबाड़ी और किसान से जुड़ी जानकारी डालें तो उसकी सूचना आप तक मिल पाए। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। दोस्तों जैसा कि आप देख रहे हैं ये खेत है। खेत के अंदर दोनों तरफ से मिट्टी ऊपर की तरफ उठा रखी है, अंदर की मिट्टी दबा रखी है। तो इसमें क्या है, सिंचाई का कार्य होता है और इसमें बहुत सारी फसलें होती है जैसे बरसीम, जीरा, धनिया, लहसुन, प्याज और अलग-अलग जगह अलग-अलग प्रकार की जो फसलें होती है इस तरीके के किसान भाई अंदर बोते हैं और इसमें सीधी सिंचाई कर देते हैं। दोस्तों अलग-अलग राज्यों में इस कार्य को अलग-अलग नामों से जाना जाता है, इसलिए मैंने सीधे खेत में बता दिया है ताकि किसान भाइयों को आसानी से समझ में आ जाए कि मैं क्यारी किसको बोल रहा हूँ। तो दोस्तों इसे तैयार करने के लिए जो यंत्रों का उपयोग किया जाता है उन्हीं के बारे में मैं आपको बताने जा रहा हूँ। दोस्तों जैसा कि आपने खेत में देखा जो क्यारी और बेड बनी हुई थी उसे बनाने के लिए इस प्रकार के यंत्र को किसान भाई काफ़ी समय से उपयोग कर रहा है। ये ट्रैक्टर द्वारा चलित यंत्र रहता है साथियों, और इसकी जो कीमत है दोस्तों वो दस हज़ार से लगाकर सोलह सत्रह हज़ार रुपये तक रहती है। कीमत में अंतर होने का कारण इसके अंदर उपयोग किए गए लोहा साथ ही इसके वजन के ऊपर निर्भर होता है। और दोस्तों इसके अलावा भी इसमें कुछ अपडेट आए हैं, कई जगह पर किसान भाई दूसरे प्रकार के यंत्र का उपयोग कर रहे हैं, उसके बारे में भी मैं आपको बता देता हूं। दोस्तों उस यंत्र के अलावा अभी इस प्रकार के जो यंत्र है उसे भी किसान भाई काफ़ी ज़्यादा पसंद कर रहे हैं क्योंकि इसके अंदर कुछ सुधार हुए हैं। सुधार जो हुए हैं दोस्तों वो मैं आपको बता दूं। यहाँ पर बाकी की जो टाइल्स होती है वो हटा के दो टाइल्स अंदर लगा दी है। सिंपल तरीके से उसके अंदर बोल्ट वगैरह रहते थे, इसके अंदर कोई ज़्यादा विशेष बोल्ट नहीं है, सिर्फ दो टाइल्स सीधी लगा दी गई है और अंदर जाली लगा दी है। उसका फ़ायदा सबसे बड़ा ये होता है दोस्तों कि जो बड़े-बड़े टीले होते हैं मिट्टी के जुताई के दौरान वो आपके क्यारी के बीच में नहीं आएंगे, दोनों साइड में हो जाएंगे। बड़े-बड़े जो टीले हैं दोनों तरफ जो साइड होती है जहाँ मिट्टी चढ़ाई होती है उस पर वो गिर जाएंगे, तो वो आपको अलग से फोड़ने या फिर क्यारी के बीच में हटाने की ज़रूरत नहीं होती है। और अंदर की साइड जो मिट्टी गिरती है वो बारीक मिट्टी गिरती है। साथ ही एक्स्ट्रा टाइल्स हटा देने की वजह से इसके अंदर टूट फांक कम होती है और इसके जो अंदर की जो दूरी है क्यारी से क्यारी यानी कि मेड़ से मेड़ की जो दूरी है वो लगभग पाँच फीट के लगभग बनती है। और दोस्तों इसकी जो कीमत है लगभग बाईस हज़ार रुपये के लगभग कीमत है। और साथियों मैं आप सभी से एक निवेदन और करना चाहूँगा, इन दोनों ही उपकरण के बारे में आप अपने अनुभव हमें ज़रूर शेयर करिए, क्योंकि आप हमारे चैनल पर काफ़ी अनुभवी लोग जुड़े हुए हैं, तो वो भी कमेंट करके अपनी जो भी राय है या फिर इस यंत्र के बारे में जो भी आपकी, अ, आप सोचते हैं वो हमें कमेंट करके ज़रूर बताइए। साथ ही दोस्तों इस यंत्र के बारे में और अधिक जानकारी लेने के लिए या फिर इसे ख़रीदने के लिए आप स्क्रीन पर दिए हुए नंबर पर संपर्क कर सकते हैं, उनसे कांटेक्ट कर सकते हैं। दोस्तों उम्मीद करता हूँ आज की यह जानकारी आपको पसंद आई होगी। और दोस्तों अगर जानकारी पसंद आए तो हमारे वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही इस वीडियो को अन्य किसान भाइयों तक शेयर करें ताकि दूसरे किसान भाइयों को भी जानकारी मिल सके। तो दोस्तों जल्द मिलेंगे एक नई जानकारी के साथ एक नए वीडियो में। तब तक के लिए जय भारत, जय किसान।